एक बार फिर नकली धंधेबाजों के खिलाफ brand protection services private limited company ने बड़ी कार्रवाई की है। बताया जाता है कि उत्तराखंड में लगातार जो नकली कारोबार करने वाले जो गिरोह थे वो सक्रिय होते जा रहे थे और लगातार अपना कारोबार कहीं ना कहीं फैला रहे थे। इसी कड़ी में ब्रांड प्रोटेक्शन कंपनी और फूड डिपार्टमेंट ने कहीं ना कहीं बड़ी कार्रवाई की और पतंजलि घी जो नकली जो कारोबार था वो फल फूल रहा था। उसके बाद गुप्त सूचना मिलती है और तमाम संयुक्त कार्रवाई करते हुए जो नकली पतंजलि के घी के जो खेप थे वो कंपनी ने बरामद की है और उसके बाद जो आगे की प्रक्रिया है वो लगातार चली है। और जिस प्रकार से हालिया दिनों की बात कर ली जाए तो लगातार उत्तराखंड में ऐसे जो गिरोह हैं वो लगातार फल फूल रहे और अपना कारोबार कहीं ना कहीं बढ़ा रहे थे। और जिस प्रकार से पूरी कार्रवाई हुई, बताया जाता है कि जो गिरोह नकली घी का कारोबार कर रहे थे उनके अन्य राज्यों में भी कहीं ना कहीं साठगांठ है और बड़े पैमाने पे ये कारोबार फल फूल रहा था। और पूरे घटनाक्रम की बात कर ली जाए, जो नकली पतंजलि के नकली घी थे उसके सैंपल लेके जो फूड डिपार्टमेंट है उन्होंने जांच के लिए भेज दिया है। लेकिन जिस प्रकार से लगातार brand protection services private limited company जो है नकली धंधेबाजों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है और इसी कड़ी में उत्तराखंड में भी बड़ी सफलता हाथ लगी है। बताया जाता है कि ये जो गिरोह था वो काफी बड़े पैमाने पे था और कहीं ना कहीं आप समझिए कि अगर ये बड़ी कार्रवाई नहीं होती तो लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा था। जब लगातार गुप्त सूचना के आधार पे ब्रांड प्रोटेक्शन के तमाम अधिकारी और फूड डिपार्टमेंट के अधिकारी संयुक्त रूप से कार्रवाई करने जाते हैं और जब उनके जगह पे जाके उनके जगह पे जब छापेमारी की जाती है तो पूरे इलाके में हड़कंप मच जाता है। जो तमाम जो गिरोह के मेंबर रहते हैं वो भागने लगते हैं। लेकिन जिस प्रकार से जो कार्रवाई की गई वो कहीं ना कहीं काबिले तारीफ है और कहीं ना कहीं जिस प्रकार से ये नकली घी बाजारों में भेजा जा रहा था, बाजारों में खरीद बिक्री की जा रही थी, आयात निर्यात किया जा रहा था। और देखिए ये ऐसे गिरोह जो नकली धंधेबाज गिरोह वो किस प्रकार से आपके और हमारे स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे थे, जान के साथ खिलवाड़ कर रहे थे और मुनाफे की आड़ में ये पूरा खेल बदस्तूर जारी था। लेकिन लगातार इस पे कार्रवाई नहीं हो रही थी। लेकिन गुप्त सूचना के आधार पे बड़ी कार्रवाई मानी जाएगी और जो नकली घी है इनका कारोबार जो है वो उत्तराखंड से सटे जो अन्य राज्य हैं उन पे भी कहीं ना कहीं उनका माल सप्लाई होता था। तमाम जो वहां के मेंबर, जो गिरोह के मेंबर हैं, उनसे पूछताछ की जा रही है और पता लगाया जा रहा है कि आखिर इसका सरगना कौन था। सरगना को पकड़ने के लिए लगातार जो है वो कोशिश की जा रही है, लेकिन जिस प्रकार से ये रेड डाला गया है, लोगों की जान कहीं ना कहीं बचाई गई है, क्योंकि ये घी अगर लोग खाते हैं तो वो बीमार पड़ जाते हैं और कई बीमारियां की चपेट में आते हैं। और कहीं ना कहीं ये तमाम जो बड़े गिरोह हैं जो नकली कारोबार कर रहे हैं, नकली गिरोह का कारोबार कर रहे हैं, वो लोगों की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। आप तस्वीरों में देखिए कि किस प्रकार से ये तमाम गिरोह जो धंधेबाज थे, जो अपना पैर पसार रहे थे उत्तराखंड में, पूरे तरीके से कहा जा सकता है कि वहां जो भी लोग थे उनके जान को कहीं ना कहीं जोखिम में डाला जा रहा था। ये तमाम आप पैकिंग देख रहे होंगे किस प्रकार से पतंजलि लिखा हुआ है और कहीं ना कहीं ये तमाम पैकिंग इस तरह से पैकिंग किए हुए थे कि कोई भी देख के सोच भी नहीं पाएगा कि ये सामान जो है, ये घी जो है वो नकली है। लेकिन जिस प्रकार से कहा जाएगा कि ये तमाम जिस प्रकार से नायाब तरीका अपनाया गया, तमाम पैकिंग जो है वो हाईटेक तरीके से की गई और इसके अंदर कहीं ना कहीं जहर बेचा जा रहा था और इस जहर को खा के लोग मर जाते हैं। लेकिन बड़ी कार्रवाई की गई है और फूड डिपार्टमेंट और brand protection services private limited company की भी कहीं ना कहीं अहम भागीदारी और ये जो छापेमारी सीधे तौर पे कहा जाएगा कि काफी काबिले तारीफ है।